नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 30 नवंबर 2023। आज भी पश्चिमी विक्षोभ का असर कई जिलों पर रहेगा। जयपुर संभाग, भरतपुर संभाग और कुछ कोटा उदयपुर संभाग के जिलों पर दोपहर के बाद में कहीं कहीं हल्की बौछारें गिरने की संभावना है। लेकिन दिसंबर के पहले सप्ताह में यानी एक दिसंबर के आसपास में एक और नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से राज्य के दक्षिणी और दक्षिणी पश्चिम भाग है, दक्षिणी पूर्वी इलाकों पर कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। आज तीस नवंबर से जोधपुर संभाग के जिलों पर कोहरे से राहत मिलेगी। बीकानेर, जयपुर संभाग के जिलों पर एक और दो दिसंबर के दौरान भी हल्के कोहरे छाए रहने की संभावना है। जोधपुर संभाग की बात करें, आज तीस नवंबर के दौरान लगभग मौसम है जो कि दोपहर के बाद में बादलों की आवाज़ के बीच में शुष्क रहेगा। लेकिन तीन और चार दिसंबर के दौरान जोधपुर संभाग की खासकर पाली, जालोर, सिरोही, सासोर और जोधपुर के दक्षिण पूर्वी इलाके हैं, कुछ बाड़मेर के भागों पर कहीं कहीं मेघ करने के साथ हल्की से लगाकर मध्यम बौछारें गिरने की संभावना है। कोटा उदयपुर संभाग के जिलों पर भी तीन और चार दिसंबर के दौरान कहीं कहीं खंड तेज बारिश भी होने की संभावना है। अरब सागर पर एक निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। ये लगभग दो दिसंबर के दौरान जो गुजरात के रास्ते होते हुए राजस्थान के भागों पर प्रवेश करेगा। तीन और चार दिसंबर के दौरान बांसवाड़ा, डूंगरपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा, बूंदी, बारां, झालावाड़ के इलाकों पर ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होगी, लेकिन खंड बारिश के साथ में एक दो दो जगहों पर तेज बारिश और ओलावृष्टि होने की संभावना है। लेकिन पाँच दिसंबर से कोटा उदयपुर संभाग के भागों पर ही मौसम साफ होगा। भरतपुर, जयपुर और अजमेर संभाग के जिलों की बात करें, अजमेर संभाग के जिलों पर आज तीस नवंबर के दौरान ज़्यादातर भागों में लगभग नब्बे परसेंट मौसम शुष्क रहेगा और दस परसेंट जगहों पर कहीं कहीं दोपहर के बाद में छुटपुट जगहों पर बूंदाबांदी होने की संभावना है। लेकिन भरतपुर संभाग और जयपुर संभाग के जिलों पर आज तीस नवंबर के दौरान भी कई इलाकों पर हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। लेकिन आने वाले सिस्टम के प्रभाव के कारण बीकानेर, जयपुर और भरतपुर संभाग के जिलों पर भी खंड बारिश होने की संभावना है। आज तीस नवंबर के दौरान गंगानगर, हनुमानगढ़ के इलाकों पर भी खंड बौछारें गिरने की संभावना है। लेकिन जैसलमेर और बीकानेर के दक्षिणी भागों पर लगभग मौसम है जो कि पंचानवे परसेंट बादलों की आवाज़ी के बीच में शुष्क बनाए रहने की संभावना है। अधिकतम तापमान बीस से लेकर बाईस तेईस डिग्री के आसपास रहेगा और न्यूनतम तापमान है जो कि बारह से लेकर अठारह डिग्री के आसपास रिकॉर्ड होने की प्रबल संभावना बनी हुई है। तो आप channel पर पहली बार आए, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय राजस्थान।